Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं साइटोप्लाज्म से। साइटोप्लाज्म के बाद हम लोग और भी जितने जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसको ईआर कहते हैं, सेल ऑर्गेनेलिज हैं, उसके बाद गोल्गी ऑपरेटर्स है, फिर वैक्यूल्स है, और भी बहुत सारे जो कोशिका के पार्ट्स हैं उसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में आप प्लीज़ एंड तक देखिएगा ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। तो स्टार्ट करते हैं कोशिका द्रव, द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म से। आपको यहाँ डायग्राम में दिख रहा होगा कि कोशिका द्रव का एक ये, ये दिखा रहा है डायग्राम में, जैसे यहाँ पर आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर देखिए दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो कोशिका द्रव्य है, कोशिका का कोलाइडल, कोलाइडल दानेदार और अर्धपरागम्य सजीव अवयव प्लाज, प्लाज्लेमा, प्लाज्मलेमा सहित जीव द्रव्य जो को प्रोटोप्लाज्म कहा जाता है या कहलाता है, प्रोटोप्लाज्म कहलाता है, जिसमें जीवन की सभी क्रियाएँ यानी जितनी मेटाबॉलिज्म क्रियाएँ होती हैं, श्वसन हुआ, वृद्धि हुआ, प्रचलन, प्रजनन, पोषण इत्यादि होती है। 60 डिग्री टेम्परेचर तक क्या होता है कि ये जो जीव द्रव्य है, साइटोप्लाज्म है, वो थक्का में बदल जाता है, यानी जितना टेम्परेचर होगा वो जीव द्रव्य थक्का में बदल जाएगा। कोशिका के अंदर जेली के समान जो विस्कस जो दिखाई दे रहा है और अर्ध अर्ध पारदर्शक दानेदार भाग को प्लाज्मा झिल्ली और केंद्रक झिल्ली के बीच में स्थित रहता है, उसे कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म कहा जाता है, ठीक है। कोशिका द्रव्य के मैट्रिक्स अंगक और अर्गेस्टिक पदार्थ तीन भाग होते हैं। आप दो भाग भी लिख सकते हैं क्योंकि दो भाग को ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया है। जो निर्जीव पदार्थ है, आर्गेस्टिक है, उसको नहीं कहा जाता है, फिर भी यहाँ पर दिया हुआ है तो आप उसके बारे में भी पढ़ सकते हैं। तो जो कोशिका का जो कोशिका द्रव्य के मैट्रिक्स, अंगक और अर्गेस्टिक पदार्थ तीन भाग होते हैं। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि the protoplasmic mass of the cell inner to the plasma, inner to the plasma membrane and excluding nucleus, nucleus के बाहर चारों तरफ से जो घिरा हुआ है उसको साइटोप्लाज्म कहा जाता है। जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है, where when the cell is young, जब सेल यंग होता है, जब काफ़ी ज़्यादा एकदम बना हुआ होता है, तो cytoplasm completely fills with the space between nucleus. तो साइटोप्लाज्म क्या पूरा पूरी तरह से भरा होता है न्यूक्लियस के वो के बीच में और एंड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में। जैसे ही जैसे इसका साइज बढ़ते जाता है, as the size is as it is increases in size, a number of small cavities called vacuoles appears in the cytoplasm. तो बहुत सारे कैविटीज़ जो स्मॉल कैविटीज़ होते हैं, वैक्यूल्स जिसको कहा जाता है, वो साइटोप्लाज्म में उभरने लगते हैं, दिखाई देने लगते हैं। इस तरह से जनरली यहाँ पर तीन पार्ट है और भी बहुत सारे बुक में दो पार्ट दिए गए हैं, आप वो भी देख सकते हैं। साइटोप्लाज्म हैज़ टू पार्ट, जैसे जिसको साइस्ट्रोल्स, साइटोसोल और सेल ऑर्गेनालिस कहा जाता है। साइटोसोल और सेल ऑर्गेनालिस कहा जाता है। तो साइटोसोल और साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स, जिसे यहाँ मैट्रिक्स यहाँ दिया गया है, matrix is a fluid part of cytoplasm. Cytoplasm का क्या है, एक कोशिका द्रव के अंगकों को छोड़कर, यहाँ अंगकों यानी ऑर्गेनालिज को छोड़कर सभी भाग को क्या कहा जाता है, मैट्रिक्स कहा जाता है, जिसको साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स कहा जाता है। तो जो साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स एक फ्लूइड पार्ट होता है, लिक्विड पार्ट होता है ऑफ साइटोप्लाज्मिक का, और ये विस्कस होता है, नियरली होमोजेनियस होता है, और एक cystocolloidal liquid that contains a number of substance, जैसे कि बहुत सारे उसमें सब्सटेंसेस होते हैं, जैसे कि वाटर, आयंस, इंजाइम्स और vitamins, amino acid, carbohydrate, lipids, proteins, ये सब इसमें होते हैं। तो जैसे यहाँ पर दिख रहा है मैट्रिक्स, मैट्रिक, मैट्रिक्स में क्या पाया जाता है, जिसको सिस्टोल मैट्रिक्स भी कहा जाता है। कोशिका द्रव के अंगों को छोड़कर सभी भाग को क्या कहा जाता है, मैट्रिक्स कहा जाता है। या कोलाइडल प्रकृति का होता है और अंगक आर्गेस्टिक पदार्थ और कोशिका द्रव को सम्मिलित रूप से ट्रोपोप्लाज्म, ट्रोफोप्लाज्म भी कहा जाता है। तो शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकते हैं आपको कि व्हाट इज ट्रोफोप्लाज्म, तो आप लिख सकते हैं क्या कि अंगक, आग्रेस्टिक पदार्थ और कोशिका द्रव को तीनों को मिलाकर कहा जाता है ट्रोफोप्लाज्म, जो कि साइटोप्लाज्म में होता है। कोशिका द्रव का प्लाज्मा झिल्ली के आसपास का भाग एक्टोप्लाज्म कहा जाता है। कोशिका द्रव का जो प्लाज्मा झिल्ली के आसपास का जो भाग होता है उसको हम लोग एक्टोप्लाज्म कहते हैं। और केंद्रक झिल्ली के पास जो केंद्रक द्रव के रूप में पदार्थ जो स्थित होता है, केंद्रक द्रव, केंद्रक झिल्ली के पास केंद्रिका द्रव पदार्थ एंडोप्लाज्म कहलाता है। ठीक है, तो एक्टोप्लाज्म और एंडोप्लाज्म क्या हुआ, जो बाहर की तरफ जो कोशिका द्रव के प्लाज्मा झिल्ली के आसपास जो भाग होता है उसको एक्टोप्लाज्म कहते हैं, और केंद्रक झिल्ली के पास जो कोशिका द्रव होता है उसको एंडोप्लाज्म कहा जाता है। मैट्रिक्स का कार्य क्या होता है, इसका कार्य होता है all the raw materials required for the cellular activities occur in the cytoplasmic matrix. जितने भी रॉ मटेरियल्स होते हैं जो सेलुलर एक्टिविटीज़ के लिए ज़रूरी होते हैं वो यहाँ पर होते हैं, ये इसको प्रदान करता है। और इसमें जो दिया गया है कि यह इसमें अंगक और कोशिकाओं में पदार्थ में स्थित होते हैं और यह कोशिका के विभिन्न पदार्थों का परिवहन करता है, ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन करता है। और मटेरियल्स फॉर एक्सोसाइटोसिस और endocytosis are exchange through cystol cytosol sorry cytosol इसके ज़रिए जाता है। Materials are exchange amongst the cell organelles, cell organelles के मटेरियल्स को एक्सचेंज करने का काम करता है थ्रू द साइटोसोल के ज़रिए। और product of cell organelles including their wastage are poured into the cytosol. और जो प्रोडक्ट होते हैं सेल ऑर्गेनालिज के छोटे छोटे कोशिका कोशिकांग के इंक्लूडिंग their their wastage, उनके वेस्टेज के सम्मिलित रूप को ये क्या करता है, पोर्ट करता है, ढांटता है यानी हटाता है।
और यह कोशिका के विभिन्न जैविक क्रियाओं का केंद्र स्थल भी होता है, ठीक है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि the protoplasmic mass of the cell inner to the plasma membrane and excluding excluding nucleus is called cytoplasm. Cytoplasm के टू टू पार्ट्स होते हैं, जैसे आपकी बुक में तीन पार्ट्स दिया गया है तो तीनों को मिलाकर जो कहा जाता है, और यहाँ पर टू पार्ट्स किसी किसी बुक में जिक्र किया गया है, साइटोसोल और सेल ऑर्गेनालिस। साइटोसोल और cytoplasmic matrix is a fluid that part, fluid part of the cytoplasm, fluid part होता है, इज विस्कस होता है और नियरली होमोजेनियस होता है, और that contains a number of substances जैसे कि water ions, enzymes, vitamin, amino acid, carbohydrate, lipids, protein से इसमें होते हैं। इसका कार्य क्या हो सकता है कि all the raw material required for the cellular activities occur in the cytoplasmic matrix, जैसे कि आपके बुक में है वैसे आप इसको भी ऐसे शॉर्ट नोट्स में लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं सेल ऑर्गेनालिज के, कि इसी का जो पार्ट है जिसके दो पार्ट में डिवाइड किया गया, तो उसमें आप सेल ऑर्गेनालिज भी देखते हैं। सेल ऑर्गेनालिज क्या होते हैं, कोशिकांग जिसको कहा जाता है। तो cell organelles are the sub cellular, sub cellular छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, structures which have characteristics form, structure and function, जिसका अपना एक खुद की विशेषताएँ होती है, उसका स्ट्रक्चर होता है, खुद का एक अपना फंक्शन होता है। तो जो इनके जो बेसिस पर जो कि where certain process are localized in eukaryotic cells में होते हैं, they are, they are same throughout living world. इनका एक अपना ही लिविंग वर्ल्ड होता है सेल ऑर्गेनालिज का। Cell organelles continue to survive and perform their function even outside of the cell, outside cell के बाहर में भी काम करते हैं और भीतर में भी काम करते हैं, ठीक है। तो इसके बेसिस पे इनके झिल्ली के आधार पर, मेम्ब्रेनियस कवरिंग के आधार पर सेल, सेल ऑर्गेनालिज को थ्री टाइप्स में डिवाइड किया गया। तो जैसे कि आपके बुक में नहीं दिया है, फिर भी आप यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डबल मेम्ब्रेन जो बाउंड होता है, जैसे पूछा जाता है आपसे कि डबल मेम्ब्रेन बाउंड कौन सी ऑर्गेनालिज होते हैं, तो आप लिख सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड्स। और जो सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड होते हैं वो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, गोल्गी ऑपरेटर्स है, लाइसोसोम है और वैक्यूल्स है। और जो मेम्बर मेम्ब्रेनलेस होता है जिनमें कोई झिल्ली नहीं होती है वो राइबोसोम है। तो इस तरह से आ, ये सेल ऑर्गेनालिज काम करते हैं। अभी हम पढ़ेंगे, हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको ई आर भी कहा जाता है, ठीक है। तो endoplasmic reticulum is a complex network of membrane bound channel. Membrane bound channel झिल्लीदार बंधा हुआ एक चैनल होता है जिसमें फ्लैट सैक्स होते हैं, सैक एक थैली होती है, और ट्यूबल्स होते हैं, नलिकाएं होती हैं, और वेसिकल्स होते हैं, पुटिकाएं होती हैं, ठीक है। तो it may be connected to both the outer nuclear membrane, यह बाहर बाहर इट में भी कनेक्टेड टू, बाहर में भी दोनों तरफ भी कनेक्टेड होता है, एज वेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन से भी ये कनेक्ट होता है। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी कि केंद्रिका झिल्ली से भी ये कनेक्ट होता है और प्लाज्मा मेम्ब्रेन से भी ये कनेक्ट होता है, ठीक है। और the membranes of endoplasmic reticulum are similar to, जो मेम्ब्रेन होते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के सिमिलर होते हैं स्ट्रक्चर में टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर से कि जैसे ही ये सिमिलर होते हैं। मैं आपको अभी डायग्राम दिखाऊंगी जिससे आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ER is present in all the cells except, जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वह आ, सभी कोशिकाओं में पाया जाता है except prokaryotic and mammalian RBC. यह मेमेलियन आरबीसी और प्रोकैरियोटिक सेल्स में ये नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो इनके depending upon the presence of and absence of ribosome, जो इनके सरफेस पे जो राइबोसोम पाए जाते हैं उनके प्रेजेंस और एब्सेंस के आधार पर इनको दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो जो फर्स्ट है the two types are ER, two types of ER होते हैं। There are round ER, sorry rough, sorry rough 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 ER means जो जिसको हम लोग आर ई आर कहते हैं, which is characteristic by the presence of ribosome on its surface. इनके प्रेजेंस के, राइबोसोम के प्रेजेंस के आधार पर ही इनको रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा जाता है। और दूसरा है स्मूथ ईआर, यानी which is devoid of ribosome on its surface, यानी कि इनके सरफेस पे राइबोसोम स्थित नहीं होते हैं, ठीक है। तो इनका कार्य क्या हो सकता है, इन इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का इनका कार्य होता है प्रोटीन सिंथेसाइज का करने का, यानी प्रोटीन को संश्लेषित करने का कार्य होता है, लिपिड को संश्लेषित करने का संश्लेषित करने का कार्य होता है, और ट्रांसपोर्ट करने का कार्य होता है, और सपोर्ट करने का कार्य होता है, ठीक है। तो आप ये भी लिख सकते हैं, जैसा कि मैं अभी आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, आप ये भी लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिखा है R E R is a site of protein synthesize करता है, और S E R help lipid synthesize करता है, और इंटरनल सपोर्ट करते हैं साइटोप्लाज्म को, ठीक है। आप ये भी लिख सकते हैं, जैसे अभी आप डायग्राम में देखेंगे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा है आ, इस डायग्राम में इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो ये पार्ट है ये राइबोसोम है। जैसे यहाँ पर ये ये राइबोसोम दिख रहे हैं, ये जो इंडोप्लाज्मिक ये रफ वाले हैं यानी आर ई आर है, ठीक है, और ये स्मूथ वाले हैं, जिसमें नहीं होते हैं ये स्मूथ वाले होते हैं, ठीक है। इस तरह से आप अच्छे से समझ सकते हैं डायग्राम के जरिए भी, ठीक है। I hope so कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलते हैं गोल्गी अपरेटर्स के तरफ। गोल्गी अपरेटर्स क्या होता है, यानी गोल्गी बॉडी जिसको कहा जाता है।
तो जैसा कि आपको इसकी स्क्रीन में दिख रहा है गोल्गी ऑपरेटर्स का ये एक डायग्राम है। तो इसमें आपको दिख रहा है, सबसे पहले आप कोई भी चीज़ आप याद देखेंगे तो उसके साथ साथ आप नाम भी याद करते जाएंगे कि इस पार्ट्स का किसने खोज किया, किस, किसने इसको नाम, ये गोल्गी ऑपरेटर्स नाम कैसे पड़ा, तो ज़्यादा ईजी रहेगा। तो इसके साथ साथ आप साइंटिस्ट लोगों का भी नाम याद करते जाइए तो वो ज़्यादा ईजी रहेगा, क्योंकि इनके नाम के साथ ही उनका नाम जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। तो जो ये जो ढूंढे थे, इसके बारे में जो सर्च किए थे, उनका नाम था कैमिलो गोल्गी, जो कि जो एक इटालियन डॉक्टर थे और न्यूरोलॉजिस्ट भी थे। Is known for the discovery of cell organelles named after him. उनके नाम पर ये बाद में नाम रखा गया, जिसका नाम है गोल्गी ऑपरेटर्स। इसको गोल्गी उपकरण या फिर गोल्गी कॉम्प्लेक्स, गोल्गी बॉडी ये भी कहा जाता है, ठीक है। तो he discovered Golgi apparatus in a nerve cell of barn owl और कैट में इन्होंने इस गोल्गी अपरेटर्स को डिस्कवर किया था, ठीक है। तो गोल्गी अपरेटर्स क्या होता है, जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा है आपको, ये है सिस्टर्न और ये जो दिख रहा है ये है सिस्टर्न और ये है वेसिकल्स, ये है पुटिकाएं और ये है नलिकाएं, ठीक है। तो इस तरह से ये बना हुआ रहता है। तो गोल्गी अपरेटर्स और Golgi complex is organelles of membrane bound, झिल्ली से घिरा हुआ और जिसमें थैली नुमा और ट्यूबल्स नलिकाएं भी होती हैं, जैसे ये नलिकाएं दिख रहा है, ठीक है, ये इस तरह से। और which is specialized to elaborate and secrete complex biochemicals, और the apparatus is lies near the nucleus, ये न्यूक्लियस के पास में स्थित होता है और it is found in all eukaryotic cell except mammalian RBC को छोड़ के ये सभी यूकैरियोटिक सेल में पाया जाता है। Golgi apparatus is single complex होता है in animals, in animal cell में ये सिंगल कॉम्प्लेक्स होता है एनिमल सेल में, और प्लांट सेल में it is formed of separate units, ये सेपरेट यूनिट्स में पाया जाता है जिसको हम लोग डिऑक्टिसोम भी कहा जाता है, ठीक है। The membrane bound sacs of Golgi apparatus are thin and curve होता है, जैसे थिन और कर्व दिख रहा है आपको स्क्रीन पे, और they are called cistern. Single cisterna होता है, single cistern occur in small stacks में होते हैं, छोटे छोटे स्टैक्स में होते हैं, और ट्यूबल्स जो नलिकाएं और जो पुटिकाएं होती है ऑन their periphery, ये पेरीफेरी जैसे दिख रहा है, ये इस तरह से होते हैं, ठीक है। इसका काम क्या होता है गोल्गी ऑपरेटर्स का? गोल्गी ऑपरेटर्स का काम होता है कि it is involve in repair और सिंथेसिस ऑफ सेल मेम्ब्रेन का सिंथेसिस काम में काम करता है। They are formed by lysosome, are formed by Golgi apparatus. Golgi apparatus lysosome को फॉर्म उस, उसी के द्वारा बनता है। और it is a major function of Golgi apparatus, secretion करता है स्रावित करता है। All types of substances which are secreted by the और जैसे कि as a gland, as in a glands और packed in a vesicles Golgi apparatus काम करता है सेक्रेशन में भी। और cell wall components of cell wall are synthesized by Golgi apparatus. तो आप ये भी फ़ंक्शन में लिख सकते हैं। अभी मैं आपको हिंदी में और अच्छे समझा दूँगी तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अभी देखते हैं। गोल्गी का है, गोल्गी बॉडी चिकनी सतह वाली नलिकाओं और द्वारा गठित रचनाएँ जो साइटोप्लाज्म में समूह में पाई जाती है उसको गोल्गी काय कहा जाता है। इसकी खोज किसने की थी? गोल कैमिलो गोल्गी ने, जो 1898 में किया था। पौधों की कोशिकाओं में इसे डिऑक्टिसोम भी कहा जाता है और ये सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। और प्रोकैरियोटिक कोशिका फंगी और चालनी नालिका और स्तनपायी की आरबीसी में ये क्या रहता है? अनुपस्थित रहता है, जैसा अभी बताया मैंने आपका। इसकी संरचना क्या होती है? इसकी संरचना तीन भागों में होती है। सिस्टर्नी चिकनी झिल्ली द्वारा गठित, जैसा कि चिकनी झिल्ली द्वारा ये गठित है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ये चिकनी झिल्ली द्वारा गठित। और और चपटी द्वारा चपटी थैली होती है जो एक दूसरे पर सजी रहती है। इसे राइबो इसमें राइबोसोम नहीं होता है, इसमें राइबोसोम नहीं होता है। और जो ट्यूबल्स होते हैं, नलिका होती है, सिस्टर्नी के सिरे पर सूक्ष्म गोल रचना होती है और उसकी उत्पत्ति, जिसकी उत्पत्ति सिस्टर्नी के अंतिम भाग से होती है, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है ये सब। और वेसिकल्स होते हैं, वेसिकल सिस्टर्नी के मध्य या सिरे पर अकेला या समूह में सूक्ष्म गोलाकार रचना करती है, ठीक है। इसका केमिकल कंपोजिशन यही है कि इसकी झिल्ली लाइपोप्रोटीन या लिपोप्रोटीन की बनी होती है। फास्फोलिपिड में कुछ फास्फोलिपिड में मुख्य रूप से ये सैफेलिन और लेसिथिन होता है। वसीय अम्ल, फैटी एसिड और विटामिन सी भी पाया जाता है, विटामिन सी भी पाया जाता है, ठीक है। तो आप ये भी लिख सकते हैं इसके रासायनिक संगठन में, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं लाइसोसोम के बारे में। लाइसोसोम क्या होता है वो देखते हैं। लाइसोसोम यानी सुसाइड बैग, ठीक है। लाइसोसोम यानी कि सुसाइड बैग जिसको कहा जाता है, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है लाइसोसोम। ये इसको सुसाइड बैग क्यों कहा जाता है? लाइजो मीन्स होता है लाइजिस, जो कि ग्रीक वर्ड है, डाइजेस्टिव, और सोमा मीन्स होता है बॉडी, ठीक है। लाइसोसोम का फुल फॉर्म समझ में आ गया, digestive body. Are a small spherical vesicles होता है, spherical vesicles covered by a single membrane, जो कि एक सिंगल मेम्ब्रेन से एक ही झिल्ली से घिरा हुआ होता है, which is contain digestive enzymes for intracellular digestion. Intracellular digestion के लिए इसमें डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं and waste disposal. Because of their function in intracellular digestion, इनके इंट्रासेलुलर डाइजेशन के फंक्शन के कारण, इनके काम के कारण ही lysosome are called digestive bags, तो इनको डाइजेस्टिव बैग्स भी कहा जाता है, ठीक है। Digestive with hydro Hydrolytic digestive means the hydrolytic enzymes contain in lysosome are synthesized by RER, जैसे अभी बताया, they are packed into lysosome by Golgi apparatus, और ये गोल्गी ऑपरेटर्स के द्वारा पैक्ड होते हैं। Lysosome fuse with the structure और स्ट्रक्चर टू बी डाइजेस्टेड, ये डाइजेस्टेड का काम करता है। द उसके बाद इनको डाइजेस्टिव, इनको सुसाइड बैग क्यों कहा जाता है? क्योंकि old organelles, germs, food particles etcetera fuse with the lysosome for disposal by digestion. ठीक है, डाइजेशन के द्वारा ये फ्यूज हो जाते हैं। In damage cell lysosome burst into release enzymes. In damage cell में लाइसोसोम क्या होता है? Burst to release enzymes for digestion of cellular components. Cellular components के डाइजेशन के लिए ब्रस्ट हो जाता है because of their ability to kill and digest cellular components. इसकी एबिलिटी होती है किल और डाइजेस्ट करने के सेलुलर कंपोनेंट्स को, तो इसीलिए लाइसोसोम को सुसाइड बैग भी कहा जाता है। आप इसको हिंदी में समझिए कि जंतु कोशिका के कोशिका दरों में पाए जाने वाला वह कोशिकांग यानी वह सेल ऑर्गेनालिज जो अंतःकोशिकीय इंट्रासेलुलर डाइजेशन में भाग लेता है, लाइसोसोम कहलाता है। यह एक थैलीनुमा सैक्स लाइक स्ट्रक्चर होता है, कोशिकांग है जो केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। इसकी खोज की थी 1955 में डी दवे ने। ठीक है, इसके अंदर एक विशेष तरल पदार्थ भरा रहता है जिसके अनेक, जिसमें अनेक पाचन विकार यानी डाइजेस्टिव एंजाइम्स पाए जाते हैं। इसके फटने पर, ब्रस्ट होने पर कोशिका नष्ट हो जाती है क्योंकि इसमें उपस्थित पाचक जो विकार होते हैं वो कोशिका के आवश्यक पदार्थों को भी पचा देते हैं, इसीलिए कोशिका का आत्मघाती थैली यानी सुसाइड बैग कहा जाता है। ठीक है, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है अंतःकोशिकीय पाचन यानी इंट्रासेलुलर डाइजेशन का ये काम करता है। ठीक है, lysosomes are found in all animal cell except mammalian RBC को छोड़कर। ठीक है, और आप इसको लिख सकते हैं कि डिफेंस में भी काम करता है, यानी कि they help in destruction of foreign particles, जैसे बैक्टीरिया और वायरस जब आते हैं तो इसको डिस्ट्रक्शन का काम करता है और प्रोटेक्ट करता है। डाइजेशन में काम तो करता ही है, क्लीनिंग में भी काम करता है। तो इस तरह से इसके बहुत सारे आप फंक्शन भी लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग आते हैं। तो आज हमने इतना तक कवर किया E R endoplasmic reticulum, Golgi apparatus और साइटोप्लाज्म और आपका लाइसोसोम, इतना दूर तक हमने आज कंप्लीट किया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे माइटोकॉन्ड्रिया के साथ, जिसको पावर हाउस ऑफ सेल भी कहा जाता है, और उसके साथ प्लास्टिड्स। ठीक है, और भी जितने जो छोटे छोटे टॉपिक हैं उन सब के साथ हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तब तक आप इस चैनल को ज़रूर देखिए, शेयर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। मैं कोशिश करती हूँ कि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के बच्चों को अच्छे से समझा सकूँ। I am trying best. और कुछ भी प्रॉब्लम होने से आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कोशिश करूँगी रिप्लाई करने की। Okay, keep watching, bye bye, thank you.